तो गाइस यह वाला रास्ता जो गया है यह अजमेर की तरफ गया और हम गोंगे हैं बिलवाड़ा अब आरे साथ हो गया है चलान कर दिया आर्टियों ने देख लो अजमेर के बारा मले भीर जैसे के आपको पता ही है हम अभी चले हुए हैं कंटीनियों सफर है अपना अभी हम पहुंचने वाले जैपूर के पास जो जैपूर से 20-30 किलोमेटर पहले हैं लगातार कंटीनियों सफर है अपना दो कंटीनियों मालों अभी जैपूर है को 31 किलोमेटर है अब आके देख लो अब तो अब हम जैपूर पहुंचके हैं पिंक सिटी के बाइपास से आगे हमारे को बाइपास स्टार्ट होने वाला है जैपूर का पिंक सिटी वह सामने ब्रीज है उदर गाइस वहां से हम ब्रीज के उपर उपर से निकल जाएंगे बाइपास से पिंक सिटी के बाइपास से जो पिंक सिटी है उसका बाइपास यह है जो पिंक सिटी सामने अदर तूरा सिटी की तरह हम रोल गया जो जैपूर अलमुस्ट पहार होने वह थोड़ा सरा गया आगे जो रिंग पोट्रों चलो अपना सफर कंटिन्यू हुई है अभी मिनू भाई को जगाएंगे तो गैस सुबा सुबा हमारे साथ हो गया है चलान कर दिया आट्यों ने देख लो अजार पर एंट्री मांग रहे थे भाई हमने बोला भाई पॉइंस फो ले लो नहीं मां रहे थे और बोलते हैं आपको चलान करेंगे यह है वो है तो अभी देख लो वो खड़िया सामने जीब सब गाड़ियों से लूटते हैं हम भी रात को पूरी नाइट लगा के आए हम तो आपको बताई है यह देख लो गाईज चाय पी लेते हैं तो फिर निकलेंगे यह हैंसकी खाने के लिए भी आए कुछ बिसकोट है और नमकीन दे दो नमकीन यह एक बैकर दे दो यह आगी चाय गईज अभी पी निए चाय गईज अब इन आपर से आचलान भी कर दिया है जाहिए बोले शक्राइब लूट लेते हैं राइस्तान वारे कि यह वाला हुटल था गाइस हमने चाय बगारा पी अधर तो अभी दर अपने गाड़ी वील काप कमेंट करके बताना कैसे लग रहे हैं और अभी तेल थोड़ा उस ट्रेंकी में कम हो रहा था अमने सुद्राइब चलान कार दिया उसका बहुत दूख लग रहा हैं खुल भाई तो गाइस यह वाला रास्ता जो गया है यह अजमेर की तरफ गया और हम गोंगे हैं पिलवाड़ा पिलवाड़ी की तरफ गुजरात की तरफ गॉंबी अब यहां से गूम के आगे यहां पर हम आगे जंसी में कहीं चेक अप करवाएंगे यार इसका थोड़ा गाड़ी काना खिचा ही काम में हैं अब जाए जिए डोला करें में वीडियो पना लोगा है तो गाइज अभी हम चल पड़े हैं नाश्ता पानी हो गया अपना तो हमने सोचा चलो यार अभी थोड़ा रेश्ट कर लेते हैं और अपने मेनू भाई कर रहें ड्राइब तो वसीमा तो बोरा गर्मी स्टार्ट होगी गर्मी लग रही है अभी क्या हुआ अभी क्या हुआ अभी तो बहुत ज्यादा गर्मी आएगी पक्षे से भी गरम आती है अद्रागे तो अभी पहुच गे हम कहां पर बंदन वाड़ा किया क्रास तो अभी आगया आएगा हमारे को रेला उसके बाद बिलवाड़ा चतोडगार उदेपूर उदेपूर से पहले ही हमने टर्न मार देना है तो अपना क्या बोलते हैं जग तो गैस अभी हम चतोडगार से अभी क्रास कर रहे हैं यह जो रोड जाता है यह अपना नमेरा उदर निमज सहट में जाने के लिए रास्ता जाता है और अभी जो और अड़ा रहे हैं को टा से तो हम जारे सीधा बाया गुजरात MP वाली से अभी आगे से जो उदर से गाड यहां रहे हैं यहां के मिलेगी तो है यह वाला दोड़ के लैश चत्तोडगार अगे चत्तोडगार भाई पास से हम बारो बार के खाना वगर आमने खा लिया अपना मुझा था और अभी अपने मिनू भाई अभी फिर रेस्ट पे आगे अपना ड्राइब कंटीनू चल रहा है चला फिर चलते हैं यह राव सीमा वसीमे गर्मी आनी अब आगे और बिलेगी गर्मी गुजरात में शरवात की इदर से शरव खाना इसलिए गर्मी काम लग रही है तो यह देख लो गाइस मौर रोड जा रहा है जो वापसी में जी स्वार से हमारी है आने वाली गारियां उदर से गई है गुजराद हाइवे उदेपूर यहां से रह गया एक सो किलो मेटर पूरा शामला जी उदेपूर मडासा गुजराद को हम करने वाले हैं बाई बाई क्योंके गुजराद को बाई बाई करने का टेम हने वाला है ओ गुजराद की राजिस्तान सो किलो मेटर रह गया उसके बाई हम गुजराद में एंत्री मार देंगे देवलो आगे कंटेनर वगेरा जा रहे हैं तो फिलाल ना पस ठंडे ठंडे में यार गाड़ी से चलती है दिन में ना बहुत गर्मी होती है अब चैरे गाड़ी भी क्या करेगी बंदे को किने चलत कर देखते हैं क्या सीन है आगे पहाड मिलने वाले आपको को दिखाएंगे चलो चलते हैं अपना सफर कंटीनिव है अपना सफर चैरे गाड़ी को पास कर रहे हैं अपने प्रवापी आरब के साथ अपना सफर दिया गाड़ का किसको बोकी को यह बोकी चलाई हुई है मने एंपने पेरे समाद के चलाई हुए है तीर मिन चलाई है यह भोगी लेकर इसको कटा नहीं गाड़ी हो लागा है समझ लो ट्रेक्टर चलाई तो यह चलाई अपना सफर आगाई तो गुजरात वालों आ रहे हैं तो गाइज अभी हम पहुंचे ही थे उदेपूर में तो देख लो भाई मिलगे आंस पार्टी मलब भाई ने फून कर दिया नहीं तो आम निकल गे थे यह बाई का नम है तो चलो भाई की वह गाड़ी छोटी लेके आगे उदर से किना पिछे से आगे अजाज भाई इदर उदेपूर से यहां से किना दूर है आपका यहां से तकरिपन 60 किलमेटर है भाई का गार तो उदर यह बाई पास में हम चड़े ही थे फिर रुक गया मैं चलो भाई से बाते चाठे करते हैं तो अपने सफर तो कंटीनु होई है सूरत के लिए तो इस रोड में हम बंदो एक दो बड़ी पहले भी आए तो अच्छे फिर बंदे को पदाए दिक्कत ही रहती है टेंशन ही रहती है जब तक में रोड पे ना चड़े ना बंदा परशान ही रहती है तो अभी फिर ठोड संब्सक्राइब करो कॉमेंट करो आगे से रागे भाई को पहुंचा दो चलो यार करेंगे आस्ते आस्ते दो बाई ने गाड़ी मिझे प्छन ली आ हमने तो देखा लिए मतलब क्या पता लगता है बंदे को नहीं तो लेकर भाई ने पिशान लिगारी अपनी तो फोन किय दो दिन से बारिश नहीं हो रही है इदर लगातारी तो चलो करते हैं बात शाथ बाई से तो फिर यह आ गया गोद्रा का अपना उदेपूर का बाई पास है ना बाई आज मिल गए गाड़ी कासी लगी बहुत अच्छी माश्या बहुत अच्छी गाड़ी है चलो यार क्या कर प्रिगंज करू घ्या जाते हैं तो दो फिर निकलेंगे हैंसे हम ऐसे भाई भो रहे आख वो है कोल टरिंग मंगाई को द्रिक पी के जाना है बहुत अटने बड़ी कस्ता वह है ठोए तो 25 ने को टृंग कर पला आया यार्स किन्क्यू वाज भाई बहुत अडेंगे नीक् ठीक है फिर तो भाई भी अपना भाई मिलने के लिए आया था तो हम यार रुके हुए थे तो चलो अब निकल पड़ें को अपना उदेपूर बाई पास में थेंक यू सो माज यार भाई ने पॉल ट्रिंग लाया और पियार से मालब पैसे की आर्ची पैसा ही नहीं होता के न सब भाईयों का आपने यूटूब फैमिली में कोई भाई आएगा तो कोई बाद नहीं रहा है तो गाईज अभी हम उदेपूर में पहुंच के बाई पास खतम करके अभी यहां से आके रोड आगया सिधा शमला जी और मदासा होते हुए जाएंगे कि गाईज अभी जाम लगा हुआ है यहां बाईक पास करास करते ही आगे बहुत सारा जाम लगा जेटेट लोगे फुदेफूर पार करके आगे खड़े हैं तो गैज अभी हम पहुंच चुके हैं शमला जी में तो अपना यहां पे रुक लेते हैं यहां से अंसोल को रास् तो तो गाईज अपना खाना वगएरा अपना हो रहा है खाना खाके फिर अपना सफर को कंटिन्यू रखेंगे गाईज तो वसीमे को तो अभी नीदर आने वाली है अँखें कुछ हिल रही है हम इसको नीन शीन भूल जाएगा दे लो तो गाईज अभी हमने ना यहां पे सतलूज होटल पे आके रुके यहां से सुबा जाएंगे हम चार बजे क्यों कि आपको पता है यार आगे गोद्रा में गोद्रा से होके जाएंगे वहां चोरी चिकारी का डार रहता है तो इसल जार मुझे बुलता कोई बात नहीं है यह देलो होटल सतलूज तो चलो ठीक है गाईज यह लाग को करते ते यहीं पे हैंड़